नमस्कार विद्यर्थी मित्रों मित्रों आजी आपड़े गाला असाइमेंट 2021-2010 हिंदी प्रस्णपत्र पांच विभाग एनु सोल्यूशन करवना छिए तो मित्रों आपड़े मारी यूट्यूब चेनल उपर गणित विग्नान गुजराती अने हिंदी ना प्रस्णपत्र ना सोल्यूशन करेला छे आज दरेक प्रस्णपत्र ना सोल्यूशन तमने मारी यूट्यूब चेनल ना प्लेइलिस्ट मा जाशो ले तमने आ सोल्यूशन मड़ी जाचे तो आजी आपड़े जोए मित्रों प्रस्णपत्र पांच विभाग ए तोरन दस हिंदी तो तमने ख्याल छे मुझे कि आया आपड़ी पांचे पेलो विभाग ए छे गध्य विभाग छे एमा आया नहीमन लिखित प्रस्णपत्रों के सही विकल्प चुनकर उतर लिखे एमा पेलू छे वह करवट आदमी की नहीं थी तो किस की थी तो मित्रों एनो जौबाउसे ए भाग यो त्यार पच्छी बी जू छे बुधिराम की बेटी लाडली काकी के लिये कौन सा कवच थी तो मित्रों एनो जौबाउसे बी सुरक्षा का त्यार पच्छी त्रीजू कालिदास हरेण सावक के अंगों पर किसका लेप लगाते है तो मित्रोंनों जवबाव से सी धूत त्यार पच्छी अपड़ा अगडवती है तो अयां सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ती कीजिए एमा चोथू सुधा कुलकर्णी के पती का नाम खाली जग्या है तो मित्रों एनों जवबाव से नारयान मूर्ती त्यार पच्छी पांच मूँछे बीस मलने अपनी मा की तुलना खाली जग्या की माता से की है तो एमा आवे छे मेजी नी मेजी नी त्यार पच्छी छठू मालती ने बींदू को खाली जग्या में खाना खिलाया मालती ने बींदू को खाली जग्या में खाना खिलाया तो एमा मित्रों जवबाव से चोक त्यार पच्छी आया प्रया गडवती है तो आर इतनू आवसे नीमन लिखित वीकल्प में से सही वीकल्प चुनकर वाक्य पुर्ण कीजिये एमा साथ मुझे सदानन का मन प्रसंता से नाच उठा क्यों की तो मित्रों एनों जवबाव से ब वाक्य पुरू करण छे क्यों की ने थी लखन जग्या गड़ पंडित साधी राम की उदार्ता के कारण त्यार पच्छी आवे छे गरीब अपनी जीवी का चलाने के लिए तो मां आवसे ओ धनो पार्जन में लगा है त्यार पच्छी नव मुँआ जे बुढ़ा पा त्रुष्णा रोग का अंतिम समय है तो ए वाक्य मां उसे ओ जब सम्पुर्ण इच्छाए एक ही केंद्र में आ लगती है त्यार पच्छी अपड़ा गडवतिया या नीमना लिखित प्रस्णा के उतर एक एक वाक्य में लिखिया तो दस मुझे दन्तुल ने हरनी सावक को अपनी सम्पती क्यों कहा हरनी सावक दन्तुल के बाणों से कायल हुआ था इसलिए दन्तुल ने उसे अपनी सम्पती कहा त्यार पच्छी अग्यर मुझे त्यार पच्छी नीमना लिखित प्रस्णा का उतर दो तिन वाक्य में लिखिये यहां बार मुझे बिस्मल को अपनी एक मात्र इच्छा क्यों पुरी होती दिखाई नहीं दे रही थी तो मित्र अपने नो जवाब जोई है है बिस्मल की एक मात्र इच्छा थी के बिस्मल की एक मात्र इच्छा थी एक बार अपनी मा के चर्णों की स्रद्धा पुर्वक सेवा करके अपने जीवन को सफल बनाना पर उनकी यह इच्छा पुरी होती नहीं दिखाई दे रही थी क्योंकि उन्हें भासी की सजा हुवी थी और वे चेल में थे त्यार पच्छे अपने आगडवतिये तो यहां निम्न लिखित प्रस्णों का उत्तर चार पांच वाक्य में लिखिये यहां छे तेर्मू नोकर के सबंद में नणंद और मालती के वीचार में क्या अंतर था तो मित्र अपड़ेनों जहब जोई है यहां मालती की नजर में बिंदू उन अन्य नोकर की तरह है जो करों में छोटी मोटी चोरिया करते करते बड़ी बड़ी चोरिया करने लगते है उसकी नजर में बिंदू एक चोर नोकर है और वह जूट बलता है उसके साथ नर्मी से पेश न आकर कड़ाई से पेश आना चाहिए ननन्त की नजर में बिंदू चोर नहीं है वे अपने आप तथा मालती को ही चोर मानते है जिन के कारण बिंदू में चोरी की भावना का जन्म हुआ उनके विचार से सब को सब चीजे मिलनी चाहिए हमने उसे नहीं दिया इसलिए बिंदू को यह चोरी करनी पड़ी त्यार पच्छे अपड़ा गड़वती है तो यहां अचे पंडित साधिराम के दिल में क्यो सांती नहीं थी तो मित्र अपड़ेनों जहब जोई है यहां पंडित साधिराम गरीब थे पर दिल के बुरे न थे उनके अपने यजमान लाला सदानन से लिया गया कर्ज बोज के समान लगता था वे चाहते थे कि चीशतर भी हो उनका रूपया अदा कर दे वे लाला सदानन कव इस रकम की ज्यादा परवा नह थी वे चाहते थे कि साधिराम रूपय देने की कोशिस नह करे उन्होंने इससे लिये कभी तकादा तक नहीं किया पर साधिराम सोते थे कि वे कुछ नहीं कहते तो क्या हुआ इसका मतलब यह थोड़े ही है कि में भी निशिंट हो जाओ इसलिए साधिराम के दिल में सांती नह थी त्यार पचे अपड़ा गड़वती है तो अहां में छे चवुद मूँ निम्न लिखित कथनवका आसे सपस्ट कीजिए इन यंदर बुधा पा बहुदा बच्पन का पुन्रागमन हुआ करता है तो मित्रो अपड़े नो जवब जोई है यह बुधा पा बहुदा बच्पन का पुन्रागमन करता है यह नो जवब जोई है कहते हैं बुढ़ापा बच्पन का ही एक रूप है रुद्धावस्ता में मनुष्य की हरकते बच्चों जैसी हो जाती है रुद्धावस्ता में मनुष्य के अंग प्रत्यंग कमजोर हो जाते है और उन्हें बच्चों की तरह दूसरों का सहारा लेना पड़ता है दिमाग हो जाता है और यादास बच्चों की तरह हो जाती है दात गिर जाते है और मनुश्य का मुह बच्चों की तरह ओपला हो जाता है बच्चों की तरह रुद्धों को मान अपमान की परवान नहीं होती जैसे बच्चों की बातों पर ध्यान नहीं दिया जाता उसी प्रकार अनीचा का भी कोई महत्व नहीं होता रुद्धावस्ता और बजपन की अधिकांस बातों में समानता होती है इसलिए कहां जाता है कि बुद्धापा बहुदा बजपन का पुन्रागमन होता है त्यार पच्छी यहां वे छे अथ्वानो प्रश्णा छे अथ्वानो प्रश्णा हम क्यों एसी चीज खाये जो सबको नहीं मिलती इसलिए से तो सोरी की भावना को जन्म मिलता है मनुस्य का स्वभव है कि वह किसी व्यक्ति को किसी वस्तु का इस्तमाल करते हुए देखता है तो उसे पाने की इच्छा भी उसकी भी इच्छा हो जाती है यदि वह वस्तु उसे उपलब्द नहीं होती तो वह चोरी से उसे प्राप्त करने में भी नहीं हिच्छा दा इसलिए जब तक सब चीजे सबको नहीं मिलती चोरी बंध नहीं हो सकती चोरी की भावना पन पने में नो देने का एक उपाय यह है कि लोगों के एसी चीजों का उप्योग करने से बचना चाहिए जो सबको उपलब्द नहीं हो पाती तो मित्रो आरितनों अपनु हिंदी नू तोरण 10 प्रश्न पत्र पांच विभाग एनू सल्यूशन हतू तो मित्रो आरितनां गाला समेट ना सल्यूशन मुक तो रैस चेनल उपर नववे तो चेनल ने सबस्करब कर लेबी चेथी तमने आवा सोल्यूसन छे ये जहरे मुकू यूट्यूब चेनल पर तो तमने तनो पेला वेला ख्याल आवे